हलो फ्रेंड्स वेकम टॉली जीएस आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं घटना चक्र जीएस पॉइंटर में आर्थिक एवं सामाजिक विकास यह पार्ट टू होगा पार्ट वन से हमारे कुछ टॉपिक शूट करें हैं तो वो हम पार्ट टू में कवर करेंगे अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो आप हमारे लेलिष्ट में जाकर देख सकते हैं वहां पर पार्ट वन उसके बाद आप जो भी टॉपिक उसमें से छूट गए हैं वहां पार्ट डू में कवर कर रहे हैं तो चलिए हम वीडियो सुरू करते हैं भारत के बड़ी राज की अधिक्तन संख्या पाई जाती है महाराश्ट में छेट रफल में तो यह वास सही है कि मामले में पस्चिभ मंगाल से बढ़ा है डेमोग्राफिक टिविडेंट वाले देश की रूप में की जाती है ऐसा इसलिए है क्योंकि यहां पर 15 सेले का 64 वर्स की आयो की जनसंख्या सर्वधिक है इसलिए भारत की गिंती जनांगी की लाभांस वाले देश की रूप में की जाती है जब जनसंख्या विशेशक 2016 के आसपास भारत को मिलने वाली संभावी जनसंख्या की बोनस की बात करती है तो उसका आशे जनसंख्या में उत्वादन कारी आयो समुव में भृति है जनसंख्या प्रिदि का प्रिदिकूल प्रभाव नहीं है कारी कारी जनसंख्या के आकार में भृति निम्नर्कित में से कौन सी बात सही नहीं है भारत में 208 प्रिदिसर जनसंख्या रहती है तो ये बात सही नहीं है भारत की जनसंख्या 121 करून है ये सही है 2001 से 11 के दसक में जनसंख्या बिद्धी 18 दिसमलोग एक करोन की हुई है यह भी सही है जनसंख्या का सरवाधि खनत दिल्ली में है तो यह भी सही है यह 2011 के अमसार इसमें B, C, D कसस नहीं है बाढ़ों में वृति, प्रदोसर में वृति, क्रिसी योग के भूमी में कमी तथा, वन जीवों में अभिति में से भारत की जनसंख्या वृति का प्रदिफल नहीं है वन चीवों में प्रिति, जब दंपर्ती रचण के दर में प्रिति हो रही हो तो जन्मदर तभी घटेगी जब दंपर्ती कम आयोगी हो वर्स 2011 की जनकर्णा के अंसार भारत में लिंक अनुपाद प्रती एक हजार पुर्सों के पीछे इस्तरियों की संख्या है ये लिंक अनुपाद तो कितनी रही है प्रती एक हजार पिर्सों के पीछे 943 मैलाई है 2011 की जनकर्णा के अंसार भारती राजियों में नियुंतम लिंक अनुपाद पाया गया है कहाँ पर हर्याणा में वर्स 2011 की मध्य उत्तर प्रतेश में लिंक अनुपाद में ब्रती हुई है एक हजार पुर्सों पर दस महिलाउं से गुजरा जहार गन महारास पाद मध्य प्रदेश में से एक राज का लिंगा अनुपाद रास्टी होसत से उपर है जहार गन का संबनित अधिरिक्त आखडों के इंसार भारत की जिस समद्राय के बारे में कम लिंगा नुपाद है वहा है सिख भारत में निम्न लिंगा नुपाद है वहा है सिख भारत में निम्न लिंगा नुपाद के लिए उत्तर दाई कारण क्या है उच्छ मात्र मृत्युदर उच्छ बालिका मृत्यदर बालिका भ्रूण हत्य दथा पहिलायों कि बालिकाउं की दुल्ला में अधिक बालकों का जणर वर्स 2011 के यंजंगर्ण में नुसरा प्रति एक हजार पूर्सों पर महिलायों कि संख्या में केरल ने दॉसों गणा किण 214 प्रति一हें करनाठक ओर्टिसा में से उचितम लिंगानपाद ताविनाड़ करने 996 भारती संग सासे छेत्रों में से लिंगानपाद प्रत एक हजार पुर्सों की दुल्नाओं में महिनाओं की संख्या एक हजार से उपर है पुछ जेली में कितनी है 1037 यहाँ पर सुमेलित करना है 1951 में लिंगानपाद 946, 71 में 930, 1991 में 927 और 2011 में 943 2011 की जनगर्णा के अनुजार भारत ने नियुनतम यौन अंबात पाया गया है दमन और दिर्व में 618 है यहाँ पर कुछ कथन दिये गहिन में यह बताना है कि कौन सा कथन सही है तो इसमें हम लेकते हैं 2011 में राजस्तान में लिंगानपाद रास्टी ओसक से कम था यह बत सही है राजस्तान के सभी जिलों में लिंगानपाद 1000 से कम था यह भी सही है राजस्थान के सभी जिलों के क्रामीड छेंट्रों के लिंगान उपाथ 1000 से कम था ये भी सही है राजस्थान के सभी जिलों के सहरी जिलों में लिंगान उपाथ 1000 से कम था ये गलत है तौलपुर के अलामा दिया गए है यहाँ पर 2011 की जनगर्णा के नुसार यहाँ पर यह पूछा गया है तो इसमें एक तीन एक दू तथा तीन से ही है भारत की जनगर्णा 2011 के अनिंतम आकड़ों के नुसार 36 गड़ हड्यारा उपतर प्रदेश पंजाब में से सिसुलिंग गंपास सर्वादीखे 36 गड़ में है भारत की जनगर्णा 2011 के नुसार जम्मौ कश्मेर केरल बंजाब था हर्यारा में से सृसुलिंग जनसंख्या का प्रधिसत भाग रामिर जेत्रों में निंतम कहां पर रहे केरल में भारत के निंतम जनसंख्या ढकड़ानत वाले राजयों का आरोही ओंचना है आरोही क्रम हमें यहाँ पर बताना है नियुंतम जनसंख्या वाले राजों का आरोही क्रम तो नियुंतम जनसंख्या वाले राजों का खानतों का आरोही क्रम है रोराजार पदेश में सबसे कम खानतों है मिजोरम सिक्किन फिर मरी पुराता है भारत के राजियों में सबसे कम खाना आबादी वाला राज़ कौन सा है तो यह हरुणाजा पदे से भारत की साच छर्था में सरवाधी प्रिद्धी देखी गई है 1991-2001 के बीच में लगभग 12.6% 21-11 के बीच में 8.2% तो यह भारत की साच छर्था में सरवाधी प्रिद्धी प्रिद्धी सत है केरल में जनसंख्या का घना तो बहुत अधिक है यह बास सही है केरल की साच छर्था दर बहुत अधिक है यह सही है दोनों सही है लेकिन इसकी सही ब्याख्या नहीं करते हैं उत्तर प्रदेस में भारत की जलसंख्या का सरवाधिक जमाव पाया जाता है। यह भारत का सबसे घाना वसा हुआ राज भी है। यह सही है लेकिन आर गलत है। यह भारत का सबसे घाना राज नहीं है लेकिन यहां पर जलसंख्या सरवाधिक पाया जाती है। 2011 की जंगर्णा की निम्रिखित राज्यों का सही आरोही क्रम है विहार, राजिस्थान, उत्तर प्रदेस, मध्र प्रदेस अत्र यहां पर औरोही आरोही क्रम बताना है हमें बिहार महाराज उत्तरपदे सखा पस्यों मंगाल में से ग्यारा की जनगर्णा के आकड़ों के अनुसार साथ बर सेवं उससे कम आयू के पुरुस महिलाओं में संख्या में अधिक हैं सभी चारों राजियों में आध्यतन जनसंख्या के आकड़ों के अनुसार भारत में इसने पुरू सनपात घर्टा बढ़ता रहता है भार रास्टी परिवार नियोजन कारिक्रम को अंगी घर करने वाला बिस में दूसरा देज है भारत की जनसंख्या नियोजन दूसार दस तक 111 करोर की जनसंख्या पर प्रजिनन का प्रतिस्थापन इसतर प्राफ्ट करने के लिए प्रत्यन प्रयत नसील है तो यहां पर हमें सत्ती बताना है तो भी सही है लेकिन एक अलग है भारत की प्रजिनल्ट प्रतिस्थापन इस तर प्राप्त करने वाला केरल पृथम राज यह सी भी सही है भारत की राष्टी जनसंख्यानीती दोजार के इंसार जनसंख्या इस तर प्राप्त करने का हमारा दीरखावधी लच है था वर्स दोजार पैंदालीस तक राष्टी जनसंख्यानीती दोजार के अंतरगत जो एक लच है था वहां की वर्स दोजार पैंदालीस तर जनसंख्य में इस्थिर्था प्राप्त कर ली जाए अब वह लचित कर दिया गया है 2070 के लिए सर्वाधिक यौन अनुपात वाले राज गेंशासित प्रदेसों में और रोही क्रम बताना है में केरल पुर्चेरी तमिलनाडू आंद्र प्रदेस यह जर्बाधिक यौन अनुपात वाले राज्यों का है देश के वे समू जिनकी जनसंख्या उत्तर प्रदेस से अधिक है चीन, भारत, अमेरिका, इंडोनीसिया तथा प्राजीन भारत में वरिष्ट आयू निर्भरता अनुपात है 14.2% भारत में आबादी, वर्दमान आबादी में 65 पर से अधिक आयू वाले विक्तियों का प्रतिसत्ता कितनी है 4.8% जनकर्ना 2011 के अंसाल भारत में अन्सूची जन जादियों की जनसंख्या का प्रिच्सत है 8.6% अन्सूची जादियों का प्रिच्सत कुल जनसंख्या में उचितन पंजाब में है 31.9% अंसुची जादियों के लोगों की संख्या सबसे अधिक है उत्तर प्रदेश में वह राज जहां अंसुची सेडी में कोई जन जादी आबादी नहीं रखी गई है अंजाब है भारती राजियों में सर्वादी जन जाती जन संख्या घ्रमसा हमात अपते सवच अधिस कड़ में है जन संख्या जन गढ़ना 2011 के आक्रों के इंसार वर्तमा भारत में सर्वादी साच्षर्दा वाला जिला कौन सा है सरचित मिजूरम का है 90 सेवे 8.91% की साच्षर्दा दर है। भारत में प्रभावित साच्षर्दा दर की गढड़ना की जाती है साथ वर्स की अंग्र से उपर की जन संख्या से जनकर्णा 2011 के आपरो पर आदारी भारत में चार सबसे कम साचरता वाले राजों का सही और रोही क्रम है बिहार और राजर प्रदेश राजिस्थान तथा जारकन नहां पर आपर रोही क्रम है चार सबसे कम साचरता वाले राजों का सबसे कम बिहार है उसके बाद अवासर प्रदेश की डाजस स्थान उसके बाद आता है जार गंड का नमन जनकर्णा 2011 के अकड़ों के इंसर उत्तर प्रदेश की कुल जन संख्या 2001 से 11 के दोरान तस्कीद भी ती दर थी 20.2-3% 2011 के अनेंतिम आकड़ों के अनुसार भारत में पूर्स और महिला साचहरता दर का अंतराल रहा है 16.6-8% का भारत की जन संख्या का वाफ प्रदेश जो उत्तर प्रदेश में लगभग 17% 16.5% जन गर्ना 2011 के अनुसार देश में महिलाओं की साचहरता दर है रखवग 14.6% भारत में सरवादी क्रामेर साचहरता पाई जाती है केरल में और कोवा में उसके बाद जन गर्ना 2011 के अन्ती माकड़ों के अनुसार केरल मडीपूर तमिलागद का हिमाचल परदेश राजियों पाई 5.6% राजियों में इस्तरी साचहरता दर सबसे कम रही है वियाकी 55.5% कि संग सासित राजियों में इस्तरी साच शर्ता 2011 के जंगर्णा के अपसार उच्छतम रही है लच्छदीप 87.9% महिला साच शर्ता दर उच एवन नियूंतम कहां पर रही है सबसे ज़्यादा पेरल में और सबसे कम भिहार में भारत की सकल प्रिजनन का दर कहां कितनी है 2.4% है सुने जनसंख्या प्रिथिदर की प्राप्ति हेतु प्रतिस्थाफन जनन इसना प्रतिग भियाई जोड़े के लिए अन्मानित किया गया है 2.1% यदि जन्म एवम भित्य दर समान हे दखा अन्ता है या बाहा प्रवरजन नहीं होता है तो जनसंख्या में कोई परिवर्ता नहीं होता है इसे कहा जाता है जनसंख्या की स्थिर्था 2.1-11 के दोड़ा भारती राजिवा केंसाजी प्रदेशों में साचर्था दर सर्वाधिक बित्थी दर्ष दर्ज की गई है दादरावा नगर हविले की 3.1-11 की जनकर्णा केंसाजार सर्वाधिक प्रथा दर्वाले राज्य सीस पांच राज्ये केरल मिजूर गोवा त्रिपुरा हिमाचल प्रतेशू भारत में इस तेन साचर्था की दिस्च से पांच राज कौन कॉन से है段 तो पहला है केरण मिजूरां गोवा त्रिकुरा सता नदालेंग इस तरी साच्छता के अमसा है ये वर्स 2011 के जर्गणत के अमसार भारत के जिस राज में इसने पुरुस सिच्छा में निमतम अंतर है भाह में खाले हैं भारत में वर्तमांस से सुरित उदर है लगवर 40 पुरती हजार में 40 बच्चों के मेत बेले मरने वलले बच्चों की संख्या का अनपातों से एक साल मुने से पहले ही अगर बच्चों घैते हैं हुसे शुर से शुमित उदर कहाँ जाये घैंए 1000 बच्चों में 201 केंशना डेश्स हजर नच्वत क्य क्यारा के आमसार एक हजार बच्चों में 40 बच्च्चों की म भारत में सर्वादेक मृत्यु बर्णा सुरू की गई करनाठक ने करनाठक में सुरू की गई सुरुवात की गई है भारत के नगरी जेत्रों में नियुनतम सीसु मृत्यु दर पाई जाती है केरल में भारत में बीमारू राज्यों में सबसे घहना आबाद राज भिहार करें 2019-2011 के आकड़ों के अनुसार भारत 35 वर्स की आयू से कम की जनसंख्या है 65.6% जनगर्णा 2011 के आकड़ों के अनुसार भारत की जनसंख्या में इस्तिरियों का प्रिच्छत रहा है 48.53% खुल प्रजिनल दर फर्टिलिटी रेट भारत में उच्छतम है बिहार में 3.4% 3.4 है प्रेजन अंदर है ये जनगर्णा दो के नुसार लोगतर क्यारा की जनगर्णा के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में 20 वर्स और उससे अधिक आयो के लोगों का प्रिच्छत 59.29% है जनसंख्या के पिरायमिट में आस्रित आवादी के रूप में जाना जाता है 0-14 वर्स आयो समुम। 65 से अधिक आयो समुम। आयो के भी आस्रित समुम। है जनकर्णा 2011 के अकड़ो के अनुसार भारत में सर्वाधिक लिंगानपाद वाला जीला है माही पांटुचेरी का है और यहां पर 1184 लिंगानपाद है वर्स 2011 के जनकर्णा के अनुसार उत्तराखंड राज की सरच्छर्दा दर है 78.8% जनकर्णा आकलन रिपोर्ट प्रदर्शित करती है कि भारत पे सुका सबसे युवा देश है वर्स 2020 में भारतियों की आसत उम्र होगी 29 वर्स जनकर्णा 2011 के अनुसार भारत में 14 वर्स से कम आयो बालों की जनसंख्या सकल आबादी का प्रतिसत है लगवग 49% जनकर्णा 2011 के अनुसार मुस्लिम आबादी सरवधीक उत्तर प्रदेश में है भारत के प्रदतिसील राज्य भारत के प्रदतिसील जनसंख्या संसाधन छेतरों में समलिद किये जाते हैं पंजाब का मैदान और गंगा यमना दोवाब दच्यपूर भी करनाटब बढ़ा है तो यह प्रदतिसील जनसंख्या संसाधन छेतरों में समलिद किये जाते हैं जनांकी की लाभास के पूर्ण लाभ को प्राप्त करने वाले भारत को करना चाहिए कुसलता विकास का प्रुरुसा है फिलिप M. हौसर के अंजार रामिद छेतर से सहरी छेतर में लोगों का देशांत गमन जाना दाता है जनसंख्या इंप्लूशन भारत में नगरी कड़ों से समधित जो भी प्रश्ण दिये गए घटना चकर में अब भू देख लेते हैं एक नगर किसी ग्राम से भिन होता है क्रमसा सामाजिक मूल्यों पारिवारिक संरजना रहन सहन के तरीके थथा आर्धिक कडिया कलापों के संदर में सहरी भृति सूचक है कुल सहरी जनसंख्या में बढ़ू दिये का देश की कुल संसंख्या में भृति का तथा सहरी छेत्रों से आई में दिये का टी के उमिन नगरी वरिवारों का अंतर बताया है टी के उमिन ने आई के साधन तथा उबरते या बदलते हुए मूल्यों के प्रदिवार सत्ता की सरजना तथा नगरी सामाजिक वातावरण तथा सामाजिक परिस्थित्की का आधार चलसंख्या के जिस अंग को सम्मावेशी विकास के कारिक्रम में सम्मिन नहीं किया जाता है वाहे आर्थ सहरी छेत्रों में रहने वाले विंद्र भारत में मध्यम नगरी करण की अवस्था से विसेशित है 1931 से 60-1961 का समय भारत में नगरी करण का इसे चीन से काफी नीच्या है भारती नगर कम नियोजित है यहाँ पर यह और आर दोनों सही है लेकिन सही व्याख्या नहीं करते ही है भारत में सं 2001 की प्सचाद सहीरी करण में तीव रगरती हुई है यह बारत तो सही है भारत में मोबाल सम्प्रेशन के छेत्र में करांती हो रहे है दोनों सही है लेकिन सही व्याख्या नहीं करते है एक दूसरे की भारत के सहरी करण के संबंद में सही कथन नहीं है भारत में सभी छेत्रों का सहरी करण सरवता समान रूप से हुआ है तो ये बास अथीवास को नगरी केंद्र परिभासित करने के लिए स्विकार किया गया है जनसंख्या आकार जनसंख्या घनत उत्था व्योसाइक संड़जना वारत में नगरी करण से जन्म और उरित्य दर दोनों भटी है 2011 की जनकर्णा के आधार पर सुनीलित करना है रकरती है इस तरफ राज दिये गए हैं सरवाधिक सहरी कृत राजी तमिल नारू अधिक्तम सहरी आबादी वाला राजी महाराष्ट अधिक्तम जनसंख्या घनत वाला राजी दिंडी सबसे कम जनसंख्या घनत वाला राजी अरुडाचर दोनों भीज भारत में नगरी कित केंद्रों की वर्गी कृत संख्या 6 है नगरी भारत का विस्तार एक पेटफॉर्म है और दिल्वित विकास का आधनिक सेवा छेत्र के विकास दथा परिस्कृत आई आउसरों के निप्माण का भारत के दो नगरी केंद्र जो विस्तों के सबसे अधिक ज संख्या वरे 10 सेरों में से हैं मुंबई तथा दिली मुंबई कोलकाता चिन्ने दिली महानगरों में से लिंकानपात अधिक्तम है चिन्ने में 2011 की जिनकर्ना के अनुसार, भारत में जिनकर्ना नगरों के कुल संख्या है 3892, 2021 के अनुसार भारत में नगरी जन संख्या 31.16 2011 के इंसाल भारत में सहरों में रहने वारे लोगों की संख्या है लगभग 37 करूं भारत में जिले हैं 640 भारत की कुल नगरी जन संख्या 2011 में 10 लाठी नगरों का प्रतिसत युगदान है पुटि 2.6% 2011 के जनकर्णा के इंसाल भारत के प्रधम वर्ग के नगरों का युगदान कुल नगरी जन संख्या में लपग 70 प्रतिसत है गत 30 वर्सों में देली में सरवाधी प्रमसी आए हैं उत्तर प्रदेश से भारत के उत्तरी सहरों में सामानता असंतुलित लिंका अनुपात मिलता है आपर सही कधन कौन सा है हमें ये बताना है एक, दो, तीन, चार दिये गए हैं कधन तो भारत के उत्तरी सहरों में सामानता असंतुलित लिंका अनुपात मिलता है तो ये बात सही है पस्चमी सहरों के केंद्री करण के विप्रित पूर्बी सहर बिखरे हुए है ये बात भी सही है दच्छिर में स्रं सक्ति में मेहलाओं की इस्धामों इसायों की लगो सख्या तदा उच्छ सिच्छादर के कारण वियंतर भागीदारी है ये गलत हो जाता है उस्चिमी सहरों में ग्रामेट छेतरों से लगुतर प्रावर्जन होता है ये बात भी सही है 2011 की जट्करणा के 9010 लाग जिन संख्या वाले नगरों की सर्वाधेक संख्या है उत्तरप्रदेश इब गेरण्द। Essam 2011 की जट्करणा के 9010 लागрон की प्लस जिन संख्या के नगरी समुन नहीं है औरिसा में भारत की एक चौधाई अधिक नगरी जनसंख्या जिन दो राज्यों में निवास करती है वे हैं महाराश्ट एवं उस्ततरपदेश 2011 की जनगर्णा के नुसर सरवाधिक नगरी जनसंख्या बली तीन राज है महाराष्ट उत्तरप्रदेश तमिल्लाड भारत का सरवाधिक नगरी क्रित राज है 2011 की जनगर्णा के नुसर नगरी जनसंख्या के संदरभमे राज्यों का आलोही क्रम है पस्चिम बंगाल, तमिल लाडू, उत्तर प्रदेश सथा महारास्ट भारत के तीन सरवाधिक नगरी क्रित राजियों का सही ग्रम है तमिल लाडू, महारास्ट गुजरान भारत के सरवाधिक नगरी क्रीद पांच राजिय हैं गुवा, मिजूरं, तमिल लाडु, केरण, महारास्ट भारत में सबसे कम नगरी जनसंख्या वाला राजी सिंकिम है 2011 की जनगर्णा के इंचार ग्रामेट जनसंख्या सबसे अधिक अनपात है ग्रामिर जनसंख्या का हिमाचर प्रदेश में 90% भारत के इस्थल अउरुद्ध राजियों हरियाना जमू कस्मीर पंजाब रथा मातप्रदेश में से 2011 की जनकर्णा के इंसर नगरी जनसंख्या का प्रिथ्य सर्वा देखे पंजाब में नगरी करण की द्रिष्ट से भारत है एक मध्यम निम्न नगरी करितेश कुछ कथन कारण दिये गए हैं भारत में नगरी गरीमे की जड़ें ग्रामिर जेत्रों में नहीं थे ग्रामेर छेत्रों में सिच्छा का इसतर नीचा है तो यहां पर एक आर दोनों सही है और आर एका सही व्याख्या है जनसंख्या के विवसाईक धाचे को विक्त करता है विभिन विवसायों में कारीकारी जनसंख्या का विद्रण 2011 के जनकर्णा के इनसार भारत में 10 लाखी नगरों की संख्या है 53 2011 के जनकर्णा के अधार पर भारत में 53 दस लाखी जनसंख्या वाले नगर हैं जिनमें उत्तर प्रदेश में 7 हैं भारत की जनकर्णा 2011 के इंसार देश के मिलियन दस लाखे नगरों की सूची में अंतिम स्थान पर है, कोटा, भारत की 2011 के जनकर्णा के इंसार सरवादीक जनसंख्या नगरी युगमू में धर्सित हुई है, मुंबई इपन दिल्ली में, उत्तर प्रदेश के 10 लाखे नगरों के संख्या उनके जनसंख्या के आधार पर क्रमसा है, इलहाबाद, लक्नव, आगरा, नेरण हताय के, 2011 के जनकर्णा के इंसार जनसंख्या की दिश्टि से उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद, इलहाबाद, खाजियाबाद, लक्नव, जनपुतों का सही और रोही क्रम है, जनसंख्या की दिश्टि से इलहाबाद, मुरादाबाद, खाजियाबाद, फिर लक्नव आता है, नगरी और इस थापना में पेजल, आवासन, सोचता तथा परिवाहन में से एक संब्लिक नहीं है, आवासन, भारत के जनकर्णा गवारा लगुक नगरों की स्रेडी में चित्रण के लिए किसे व्यक्त के नियुंतम आयो है 15 वर्स, जनकर्णा 2011 के अंतिमाक्डों के इंसा चंडीगड, दमन इवं दीव, दिल्ली, दाधा, लाच्धियों के नगरी कर्ण के इसतर का सही औरोही क्रम है, औरोही क्रम, दिल्ली, चंडीगड, लाच्धियों और दम दमन दुपलच्धिव, दापुट चरी में से दो साग्यारा की जिनगर्णा के अंसार ख्रामों की संख्या नियुंतम है, दमन इवं दुप में, भारत की नगरी जनसंख्या की दसकी प्रिथिदर उचितम थी, 17-18 के दसक में, भारत में यहाँ पर कुछ बदन दिये गए ह मैं बताना है कि कौन सा असरती है, कौन सा असरती है, भारत में उत्तर प्रदेश को सबसे लंबे सड़क मार्क के लिए नहीं जाना जाता है, भारत के आयार के लिए भारती रिजर्वेंक विनमे की स्विक्रती देता है, नगरी करण का विलचण है, क्रामेर छेतरों से नग कि तो सही हो जाते हैं इंडस परियोजना भरत सरकार के स्थरम पिवाख था कनाड़ा की संध्यूंट तो नगरी गल्यारा संबंधी थे नगरी के क्रियाक लापों को विस्तार देने से नगरी करण का कारण है ग्रामीर नगरी असुन्तुलन ग्रामीर छेत्रों में नगरी के अउसरों की कम्रा क्रिसे भूमी ना बढ़ जकने वाली प्रिक्रदी दथा नगरों की जूंब की विशिस्ताई ग्रामीर यहाँ पर सत्यकतन बताना है हमें ग्रामीर से नगरी छेत्रों में प्रवास की उची दर नगरी करण के कारणों में सही संबंद बताना है हमें नगरी करण के कारणों के संबंद में सत्यकतन पूचा है तो पहला तो सही हो जाएगा सहरों में सैचिडिक संस्थाओं के बढ़ती संख्या ये भी सही है और दोगी करण की उची दर ये भी सही है गिरामीर जेत्रों में उचा जीनवन इस दर तो ये उचा जीवाइसर तो नहीं होता है भारत में नगरी करण और दोगी करण की ब्रिति के साथ अफरादों में ब्रिति हुई है ये बात सही है और दोगी करण उत्पन करता है मेटरोपॉलिक नगरों की मलिन बस्ति जनसंख्या में ब्रिति बडे नगरी केंत्रों में जनसंख्या का पढ़ता संकेद्र तो नगरी जेत्रों में सेवाओं की मात्रा तो गुर्वत्ता में तेजी से गिरामन मलिन बस्तियों में रहने वाले का जन संख्या प्रद्जब अरिक्तम है मुंबई में वर्स 2011 के जनगर्ना के अपसार सरवाधिक स्लम प्रतिवेधित नगरों के संख्या की द्रिष्ट से सीर सपाच राज हैं सहरी अधोसं रचना के विकास के लिए घोसित की गई नहीं योजनाई है स्वच भारक मिसन हेरीटेस सिटी डेपलप्मेंट एवं आंग मेंटेसन योजना तथा स्मार्ट सिटी योजना राज्टी अधोर ग्रीव को पुनर नवीनी करण मिसन जोला गया था जवाहर लाल नहीरों के नाम से जे इन इन यू आर इम योजना के साथ संबन्थ नहीं है सहरी वितुति करण यहाँ पर कुछ वथन दिये गए हमें बताना है कि जोहर लाल नहीरों रास्टी सहरी पुनर नवीनी करण मिसन के संबन्थ में सही नहीं है यह बताना है कि कौन सा यहाँ पर सही नहीं है तो इसमें इसे वर्स 2005 में प्रारम किया गया यह एक दस वर्सी कारिक्रम है तो यह गलत है कि यह एक दस वर्सी कारिक्रम है 2005 में प्रारम किया यह सही है यह भारती सहरों में जीवन की गुर्वनता को बढ़ाने के लिए था यह बात भी सही है यह समावेसी विकास को बढ़ाने के लिए था यह बात भी सही है जे इन इन यू आर इम का संबन था सहरी अधो समझना सुधार करने से स्मार्ट सिटीज मिसन वी जल तथा मल जल सीवरेज का वित्व पोसर जिस राजस उसे होगा वाह है संपत्तिकर अब कुछ कुछ प्रस्न हम विस्व जनसंख्या एवं नगरी करण के भी देख लेते हैं लोग नगरी स्थातक्त के विचार को उस आधार पर विक्सित किया गया है जो अध्यन किये गए मैक्सिको में रेड फिल्ड तथा सिंगर के विचार में प्राध्यमिक नगरी करण की प्रक्रिया को विजे सी क्रित किया जाता है ब्रिहत परपरा के विकां से विस्तु जनसंख्या दिवस उस दिन की याद में बनाया जाता है जब विस्तु की जनसंख्या नमानता 5 अरभ हो गई बानतिन करण सा था ग्यारा जुलाई 1987 विश्व जनसंख्या दिवसकिती है 11 जुलाई विश्व की पचास विश्व जनसंख्या संक्रेंद संकेंद्रित है 20 डिगरी नौर्थ से लेकर 40 डिगरी नौर्थ छांसों के डिच में विश्व में लिंग अनपात खटने का डर है लिंग निल्धारं के परिचार बढ़ने से नया जनसंख्या बम का तादपर है सीगरता से बढ़ रही नगरों की जनसंख्या जनसंख्या 2011 के अनंतिम आकडों के अंसार भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का 17.5% है संयुक्त रास्ट आवाज विश्व बैस्विक मानोपस्ती रिपोर्ट UN Habitates Global Report on Human Settlement 2009 के अंसार विकर तीन तसकों में सहरी करण की सबसे तीव रुब्रित हिदर रही है एसिया छेत्र में विश्व के नगरों की इस्थिती पर UN Habit टेटम रिपोर्ट के अंसार उत्पादक्ता अनकूलतम जसक्या जीवन की गुडवत्ता तथा समता में इसे एक नगरों की सम्झिती निर्धारन करनी का आधार नहीं है अनकूलतम जनसंख्या अफ्रीका का सरवाध ही जनसंख्या मला देश नाइसीरिया है दच्छिड एसिया के देशों प्रतिसत नगरी करण का पांगला देश भारत पाकिस्तान तथा स्री लंका और रोही क्रम है पाकिस्तान भारत पांगला देश तथा स्री लंका विस्तो के सर्वाधिक पाच जनसंख्या वाले द्रेस हैं भारत चाइना भारत अमेरिका इंडोनेसिय प्राजीर जर्चुड अमेरिका का सर्वाधिक नगरी कृत देस अर्जन्टीना है सर्वाधिक नगरी कृत महादुई आस्ट्रेलिया है जनसंख्या वित का सर्वाधिक का सबसे खाना बसादेश एकवर्डोर है एक अन्वान के अस्वार विसकी सतर प्रत्सत आवाधी जिस वर्स तक नगरों में सिमट जाएगी वहा है वर्स दोजार पचास जनसंख्या के घटते हुए क्रम में चीन और भारत के बाद आते हैं सैयुत राज अमेरिका और इंडो से जल्शंख्या घंचत सबसे कम था उल्दरी अमेरिका में कनाडा फिल्लैंड नार्वे तता ज्रीा में पटाल क भारत कि चीन भारत इंडोडैसीय साहिं तराज मेरिका देशों में से निधरी जल्संख्या सर्वाधिक चाइना में है। इसाई, मुसलिम, हिंडू, बोथ नील, घाटी, दघा जावा देप में उचे जनसंख्या घनत मुने का प्रादमी कारण है सखन क्रिशी, संसार में सर्वधिक नगरी क्रिप देश है, सिंगापूर, मकावव, आदी, दच्छुर एसिया का सबसे खना बसा देश है, मालदेश, विस्में अधिक्तम आयो संभावित है, जापान में, दच्छुर एसिया के बांगला देश, भारत, स्री लंका तथा पस् संसार के दो प्रिज़त लोग अपनी माध्रिपूम से बाहर निवास करते हैं, ये बत सही है, उसीनिया में प्रवासी लोगों की जनसंख्या का प्रिज़त तरिक्तम है, तो यहाँ पर दोनों सही है, लेकिन ये इनका आपस में कोई संबन नहीं है, पाकिस्तान की जनसंख्या 2011 के एनुसार लगभग उननीस समलो साथ करोन है, इंडोनेसिया जापान फिलिपिन सता सिंगापूर देशों में से उच्च जनसंख्या प्रिधिदर है सिंगापूर की, संसार की सबसे बड़ा नगरी समू है टोकियो प्याको हमा, चीन की जनसंख् प्रिधि नाटकी रूप से धीमी पढ़े गई है, ये बात सही है, कथन कारण दिये गए है, एक बच्चा प्रती परवार नीदी के कारण, उसकी प्रिजनन्दर में कमी आई है, ये बात ही सही है और या, आर एक ही सही द्याक्या भी करती है और आर ए दोनों सही भी, एसिया का सबसे बड़ा नगर है संघाई, एसिया का सरवाधिक नगरी करतेस है कतर, भारत की नगरी जलसंख्या ब्रिटिन की कुल जलसंख्या से अधिक है, ब्रिटिन का नगरी करण भारत के नगरी करण इस तर से उचिदर है, तो यहाँ पर आर ए दोनों सही है, लेकिन व्याख्या नहीं करते हैं सही निक्ट भी कथन और कारण ही दिया गया है एसी आई नगर अत्यधिक नगरी गृत हैं यह बास सही है उनकी ब्रेथी आर्थी विकास को लांग गई है दोनों सही है तो आर एकी सही व्याख्या भी करता है आज कुल जनसंख्या में प्रवासी लोगों का प्रिचत अधिक्तम है योईसे में संसार में निम्नतम प्रजिनंदर है पूर्टगार बोस्निया अथा मार्डोवा की इसीया में मात्र मुडित्ति उदर उचतम है नेपाल की विस्व की लबभग असी प्रिचत जनसंख्या सं माजिक सुरच्छा दौरा विस्व की जैविक विवित्ता का सर्मुतम अनुमान मिलता है जो लबभग साड़े चार करून जातियां जीवित हैं उनमें से कोई सो प्रतितिन लुप्त हो जाती है और उनमें से अधिकांस तो अज्यात ही होती है क्योंकि अब तक अधिक से अधिक 15 लाह की ही पैजान की जा चुकी है और टोटल साड़े चार करून जातियां जीवित हैं तो यह विस्व की जैविक विवित्ता का सर्मुतम अनुमान मिलता है